जेकर लाठी ओकर भैंस।
तो केकर लाठी है?
लालू जी के लाठी हो, लालू जी के भैंस हो।
दोबारा आवेंगे चंद्रवंशी जी तो मोच कबार के भी हाथ में दे देंगे।
आग्रह होगा कि प्रत्याशी पर नीतीश जी अगर विचार कर सके और एनडीए का शीर्ष नेतृत्व अगर विचार कर सके तो एनडीए के झोले में जहानाबाद का सीट रहेगा, नहीं तो परिणाम प्रभावित हो सकता है, जैसा मेरा मानना है।
तो बच सकते,
वोट तो आपको जहानाबाद का जनता ही दिया था ना।
हाँ।
समस्या आपको जहानाबाद की जनता का सुधारना चाहिए।
अच्छा, मतलब कि आपके बातों से यही लग रहा है कि चंदेश्वर चंद्रवंशी से नाराजगी है आप लोगों में।
काम ही कुछ नहीं किए हैं, आपको बैठाया गया था काम करने के लिए।
किनखार?
चंद्रवंशी जी को एकदम एकदम खत्म से खत्म वो आदमी है।
हम लोग ऊपर में मोदी जी के देखते हैं और बीच में तो नीतीश जी हेलाव निकाल तो ही बाहर हो गया, इसको तो देखने नहीं है।
मोदी जी के नाम पर सब ढोवा रहे हैं।
अच्छा, मोदी जी मेन इंजन मोदी जी है, लोग पीछे से डब्बा है सब।
नहीं, नीतीश जी का कोई हवा है ना चंदेश्वर जी का।
विरोध किसी व्यक्ति का विरोध नहीं है। चंदेश्वर चंद्रवंशी जी अति पिछड़ा से हैं, इसका विरोध है, इस बात को नहीं स्वीकारना चाहिए।
फिर से चुनाव आ गया है, चंदेश्वर चंद्रवंशी जी को फिर से टिकट भी मिला है, तो इस बार सारसू की जनता किसको एमपी देखना चाहती है? चंदेश्वर चंद्रवंशी जी पिछले 5 वर्षों में क्या काम किए हैं और इनका सांसद कैसा होना चाहिए? नमस्कार, प्रणाम, मैं अमित चौरसिया और आप देख रहे हैं Nalanda Dastak. अभी हमारी मौजूदगी है जहानाबाद संसदीय क्षेत्र के सारसू गांव में और 28 तारीख का वो दिन था और यहाँ के जो मौजूदा सांसद थे चंदेश्वर चंद्रवंशी जी, वो जनता से वोट मांगने के लिए आए थे, क्योंकि पूरे देश में लोकसभा का चुनाव का बिगुल बज चुका है और जहानाबाद संसदीय क्षेत्र में अंतिम चरण में चुनाव है। यही वो जगह है जहाँ पे सांसद महोदय अपने जनता से मिल रहे थे, वोट मांग रहे थे। उसी दौरान यहाँ के कुछ ग्रामीण उनसे सवाल कर दिए कि महोदय जी पिछले 5 वर्षों तक आप कहाँ थे, जब चुनाव हुआ है तो पुनः आप जनता से वोट मांगने के लिए आए हैं, जरा आप अपना काम का हमको परिचय दी, काम का क्या बोलते हैं कि काम के बारे में बताइए कि इस गांव में आपने क्या क्या काम किया है। वो जवाब नहीं दे पाए क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि वो इस गांव में काम नहीं किए थे और जनता का मतलब कि पुरजोर उनका विरोध देखने के लिए मिला। यहाँ से निकल करके बगल के गाँव में गए, वहाँ पे उनको विरोध देखने के लिए मिला। कुछ दूर और गए तो वहाँ पे भी उनको गालियों का सामना करना पड़ा, भद्दी भद्दी गालियाँ उनको पड़ा। तो इससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि अतरी विधानसभा क्षेत्र जो कि जहानाबाद संसदीय क्षेत्र का एक क्या बोलते हैं कि जगह है, वहाँ पे संसदीय जो यहाँ के सांसद हैं उनका काम नहीं हुआ, यहाँ की जो जनता है उनका कहना है। बाकी अब क्या यहाँ का राजनीतिक समीकरण है इसके ऊपर चर्चा करेंगे, क्योंकि अब टिकटों का बंटवारा हो चुका है। जदयू से पुनः नीतीश कुमार की पार्टी संसदीय क्या बोलते हैं कि सांसद जी को पुनः टिकट मिला है और दूसरा बार टिकट मिला है। और अगर आरजेडी से बात की जाए तो सुरेंद्र यादव जी को टिकट मिला है। और भी बहुत सारे लोग हैं जो कि लगातार मीटिंग कर रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं। अभी चुनाव में इस लोकसभा क्षेत्र में देरी है, तो यहाँ के जनता से जानेंगे कि आखिरकार चंदेश्वर चंद्रवंशी जी पिछले 5 वर्षों में क्या काम किए हैं और इनका सांसद कैसा होना चाहिए।
एक चचा जी बैठे हुए हैं यहाँ पे। चचा जी, सबसे पहले अपना शुभ नाम बताइएगा।
चलिए, हमारा नाम सुरेश प्रसाद सिंह है।
सुरेश चाचा, एक बात बताइए कि 5 साल बीत गया, चुनाव मतलब कि 2019 में हुआ था, आप लोगों ने चंदेश्वर चंद्रवंशी जी पे विश्वास जताया था, ऐसा क्या हुआ कि उनको विरोध कर रहे हैं आप लोग, मतलब कि इस बार क्या समीकरण बना?
नहीं, जहाँ तक पहले आपने बताया, इंट्रोड्यूस किया आप कि चंदेश्वर चंद्रवंशी जनसंपर्क में यहाँ आए थे, तो मैं इस बात को थोड़ा ठीक कर दूं कि चंदेश्वर चंद्रवंशी एक युवक की मौत के प्रोसेस में आए थे, औपचारिकता पूरा करने आए थे और यहाँ कोई विरोध नहीं, सिर्फ उनसे यह सवाल पूछा गया था कि श्रीमान आपने पूरे संसदीय क्षेत्र में आपका रिजल्ट मात्र 1751 मतों से हुआ और हमारा बूथ आपको 1751 वोट दिया था और सबसे आखिरी में हमारे मतदान केंद्र की गिनती होती है, सबसे आखिरी में, सबसे लास्ट में।
अच्छा। जीते थे, हाँ। सबसे लास्ट में एकदम।
चूंकि इसलिए मैं बता दूं कि जहानाबाद का 6 विधानसभा क्षेत्र जो है, मखदुमपुर, कुर्था, अरवल, घोसी, जहानाबाद और अतरी, और अतरी का हम नौवां पंचायत है।
जहानाबाद अतरी, हाँ, सबसे आखिरी पंचायत।
मतगणना केंद्र पर भी हमारे पंचायत के ईवीएम बॉक्स सबसे आखिरी में पहुंचता है।
अच्छा।
5 वर्ष पहले मतगणना के समय सुरेंद्र जी की जीत हो चुकी थी, ऐसा हमारे उम्मीदवार चंदेश्वर चंद्रवंशी जी मान चुके थे।
अच्छा।
सुरेंद्र जी का फूल माला मिठाई आ भी चुका था, लेकिन जो मेरे पंचायत का बक्सा खुला तो वो जो बराबर बराबर मत चल रहा था, थोड़ा सा 100-200 का जो फासला चल रहा था, 1751 वोट यहाँ इनको विशाल बढ़त दिया और इनका परिणाम तक पहुंचा दिया था।
अच्छा। अच्छा, मतलब कि आपके बातों से यही लगता है कि इसी गांव के बोर्ड से चंदेश्वर जी सांसद बने।
सिर्फ और सिर्फ 1751 से उनका रिजल्ट है, 1751 का हमने बढ़त दिया था उनको, माने इसको बाखूबी रिकॉर्ड ऑन रिकॉर्ड वही बात बोल रहा हूँ, यही है, यह सच है, आप इसका पता भी कर सकते हैं, लोग जान सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ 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 बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। हम लोग रिसर्च करके आए हैं कि 1700 वोट से वो जीते थे। और ये जो गांव है सारसू, सारसू है ना, और कभी भी यहाँ पे पिछले 5 वर्ष में वो नहीं आए।
बिल्कुल सर, एक आध बार वो आए थे जब विजय जुलूस में घूम रहे थे, अभिनंदन
अभिनंदन समारोह उसी स्टार्टिंग में।
समारोह का जब कुछ कार्यक्रम चल रहा था तो एक बार और आए थे। जब उनसे यह पूछा गया बड़ा सौहार्दपूर्ण वातावरण में कि सांसद अगर इस तरह से जनप्रतिनिधि होकर के आप कटेंगे, तो उनकी जो लाचारी थी कि मैं क्या करूं, जब मैं सांसद बना कोरोना आ गया, अब कोरोना से ज्यों ही मुक्ति मिली त्यों ही हमारा राष्ट्रीय नेता हमारे नीतीश जी जो हैं उन्होंने आरजेडी से गठबंधन कर लिया।
गठबंधन कर लिया, हाँ।
तो मैं आरजेडी के तरफ देखूं या एनडीए के कार्यकर्ता के तरफ देखूं, मुसीबत हम सबों की हो जाती है। और जब अभी वक्त आया पुनः हम एनडीए के साथ हैं।
एनडीए के साथ है।
ये हम लोगों की समस्या है। हम स्वयं लज्जित हैं, शर्मिंदा हैं कि हम अपेक्षित उपस्थिति यहाँ नहीं दे सके, जनता के बीच हम नहीं रह सके हैं। ऐसे हम 1200 गाँवों का विजिट अभी तक किया है, जिसका वीडियो मेरे पास है।
अच्छा, एमपी साहब बोले।
एमपी साहब बोले।
अच्छा, तो एक सवाल होगा और आखिरी सवाल होगा आपसे। अब फिर से चुनाव आ गया है, चंदेश्वर चंद्रवंशी जी को फिर से टिकट भी मिला है, तो इस बार सारसू की जनता किसको एमपी देखना चाहती है?
देखिए, हमारे यहाँ अंतिम चरण में चुनाव है। यह विरोध किसी व्यक्ति का विरोध नहीं है। चंदेश्वर चंद्रवंशी जी अति पिछड़ा से हैं, इसका विरोध है। इस बात को नहीं स्वीकारना चाहिए, इस बात का कतई स्वीकारना नहीं चाहिए। और एक बात आप बता दें कि हम पहले, इसके पहले नवादा संसदीय क्षेत्र में थे।
थे, हाँ,
2009 में परिसीमन में हम जहानाबाद संसदीय क्षेत्र से जुड़े हैं और 2009 में हमारे बीच जदयू के उम्मीदवार बन करके डॉक्टर जगदीश शर्मा आए, हम लोग उनको चुनाव जिता करके भेजा।
जुड़े हैं, जगदीश जी, हाँ।
पुनः रालो सपा के साथ अरुण बाबू आए, हम लोगों ने उनको जिताया, दो अगड़ी जाति से थे। तीसरा बार 2019 में हमारे बीच अति पिछड़ा का उम्मीदवार आए, जबकि कोई विशेष जनाधार जहानाबाद में अति पिछड़ा का नहीं था पूर्व के इतिहास के अनुसार, आज़ादी के बाद से।
नहीं।
पुनः एनडीए के कार्यकर्ताओं ने ससम्मान उनको स्वीकारा और उसी मजबूती के साथ एनडीए के कार्यकर्ता ने उनको साथ दिया और उनको चुनाव जिता करके भेजा।
अच्छा, तो आबरी एनडीए को सपोर्ट कीजिएगा कि एनडी को सपोर्ट कीजिएगा?
बिल्कुल एनडीए को सपोर्ट करना है, लेकिन अपील होगा जनता का कि अभी अवसर है। अगर नीतीश जी तक आप मेरी बात और आपका संवाद पहुंच रहा है तो अभी भी टिकटार्थी के संबंध में वो विचार करें।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ।
अगर टिकट बदल देते हैं एनडीए की भारी जीत होगी, अगर इसी उम्मीदवार को बदल देते हैं भारी जीत होगी। अगर इसी उम्मीदवार के बाद जहानाबाद को छोड़ दिया जाता है तो परिणाम संदेह में चला जाएगा, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, क्योंकि मजबूत प्रतिद्वंदी है, मजबूत प्रतिद्वंदी है। भले सुरेंद्र यादव बार बार हारे हैं, लेकिन एक अच्छा मजबूत पकड़ बट गया था, आप लोगों को भी मालूम है, मिठाई फूल माला सब आ गया था, लेकिन ये तो
मिठाई तो पिछला बार बैठेंगे ले। हाँ। आप लोगों ने मतलब कि विश्वास जताया था चंदेश्वर जी पे, लेकिन उन्होंने विश्वासघात कर
हाँ, इसलिए आग्रह होगा कि प्रत्याशी पर नीतीश जी अगर विचार कर सकें और एनडीए का शीर्ष नेतृत्व अगर विचार कर सके तो एनडीए के झोले में जहानाबाद का सीट रहेगा, नहीं तो परिणाम प्रभावित हो सकता है, जैसा मेरा मानना है।
तो बच सकते। चलिए, दादा हैं और बहुत समझदारी पूर्वक अपना जवाब दिया और बोल रहे हैं कि अगर उम्मीदवार को बदला जाए तो जहानाबाद का जो संसदीय क्षेत्र है वो बच सकता है एनडीए के लिए।
एनडीए की निश्चित सीट है ये, इसको अंधकार में डाला जा रहा है।
चलिए चलिए, बहुत सारे लोग हैं और युवा भी हैं, युवाओं का भी युवाओं से भी वार्तालाप करना बहुत जरूरी है। मुस्कुरा रहे हैं भैया, क्या माहौल है इस बार?
माहौल तो बड़ा गड़बड़ है,
कैसे?
इसलिए कि कहा भी गया है कि काम न पूछ, जात न पूछो साधु की, और पूछ लीजिए जात।
हाँ हाँ
तो वैसी चंदेश्वर जी का कि काम न पूछो नेता की, पूछ लीजिए जात वाला हाल है।
हाँ हाँ हाँ
इसलिए विशेष रूप से यही आग्रह है, अगर आप सच तक न्यूज पहुंचाएंगे कि जहानाबाद अभी अपने हमारे चचा जो हैं भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता भी हैं और क्षेत्रीय प्रवक्ता भी हैं, इसलिए उनका भी आपने संबोधन सुना चंद्रेश्वर चंद्रवंशी जी के ऊपर।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ, अच्छा, हाँ, हम्म,
तो यही विशेष आग्रह होगा कि हर हालत में
चंद्रवंशी जी को हराना है।
जेडीयू का ही प्रत्याशी हो, चेहरा हर हालत में बदला जाए।
अच्छा, चेहरा से आप लोगों की नाराजगी है।
तभी जी जी, चेहरा एकदम बदलना चाहिए।
हम्म,
काम क्या किए नहीं किए, ये मोदी जी के नाम पर सब ढोवा रहे हैं।
अच्छा, मोदी जी मेन इंजन मोदी जी है, लोग पीछे से डब्बा है सब।
बस बस, नहीं नीतीश जी का कोई हवा है ना चंदेश्वर जी का है। यहाँ मोदी जी का लहर है, पूरे हिंदुस्तान में है, सारसू में भी है जी।
आए जी, तो अच्छा एगो बात बताइए, मोदी जी और नीतीश जी अभी एक हैं और मोदी जी का हवा है, तो नीतीश जी को वोट नहीं दीजिएगा तो फिर मोदी जी कैसे आगे बढ़ेंगे?
वो ठीक है कि हम लोग धर्म संकट में हैं,
अच्छा,
एनडीए गठबंधन में है, तो हम लोग गठबंधन धर्म का पालन पिछले बार भी किया था, इस बार भी करेंगे, एकदम जिताए थे, लेकिन इस बार भी होगा।
जिताए थे 1700 वोट से। हाँ,
लेकिन विशेष आग्रह है कि चंदेश्वर चंद्रवंशी जी का चेहरा इस क्षेत्र में, जहानाबाद संसदीय क्षेत्र में कार्य के रूप में बहुत खराब है।
बहुत खराब है। और भी युवा हैं, युवाओं से वार्तालाप करना बहुत जरूरी है, क्योंकि देश में क्या बोलते हैं रोजगार की बात होती है तो सबसे अग्रणी पंक्ति में खड़े होते हैं तो वो युवा होते हैं। युवाओं के लिए जहानाबाद संसदीय क्षेत्र में क्या काम हुआ भैया?
2019 से 2024 तक तो कोई काम नहीं हुआ।
क्या चाहते थे एमपी साहब से, क्या उम्मीद था, Aapka sansad kaisa होना चाहिए 2024 में?
पिछले मतलब दो टर्म से जो सांसद थे, एक जगदीश शर्मा जी सांसद थे और उसके बाद फिर एक अरुण बाबू सांसद बने।
हम्म हम्म,
दोनों अग्रणी जाति से बिलोंग करते थे और <clears throat> दोनों के जो मतलब शीर्ष नेतृत्व हैं वो अति पिछड़ा पार्टी से बिलोंग करते हैं, ठीक है।
बिल्कुल बिलोंग करते थे, हाँ। हम्म
लेकिन दोनों ने काम किया। ये जिस सड़क पे आप खड़े हैं ये सड़क जगदीश शर्मा जी का दिया हुआ है और एक रोड है जो नारदी, हमारे गांव से नारदीगंज का रोड जोड़ते हैं, तो वो अरुण बाबू का दिया हुआ है।
हम्म, दिया हुआ है, नारदीगंज को जोड़ती है, देना है, हाँ,
इनका तो कुछ दिया हुआ ही नहीं है।
मतलब कि
पार्टी से हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जो ये नेता जो काम, जो कसम खाए थे, इस मंदिर में घुस के कसम खाए थे कि जो एक सामाजिक मुद्दा होगा, जो सामाजिक एक आपका मतलब क्या बोलते हैं उसको, कठिनाई होगी, उसको हम सॉल्व कर देंगे, हाँ दूर कर देंगे।
दूर कर,
कुछ किए बिल्कुल इसी मंदिर में खाए हैं।
इसी मंदिर में चंदेश्वर जी कसम खाए थे।
अच्छा, आप चंद्रशेखर जी बोलते हैं कि 2019 के बाद हम जीते, कोरोना काल आ गया, उसके बाद फिर हाँ उसके बाद जो एक्सक्यूज बोलते हैं कि हम चले गए, फिर इसमें क्या बोलते हैं आरजेडी में चले गए।
हाँ हाँ हाँ, एक्सक्यूज वगैरह बहुत सारा है। आरजेडी में, हाँ हाँ,
ठीक, आप आरजेडी में चले जाइए, आरजेपी में चले जाइए, एलजेपी में चले जाइए, किसी में चले जाइए ना, वोट तो आपको जहानाबाद का जनता ही दिया था ना।
दिया था, हाँ।
समस्या आपको जहानाबाद की जनता का सुधारना चाहिए था ना।
अच्छा, मतलब कि आपके बातों से यही लग रहा है कि चंदेश्वर चंद्रवंशी से नाराजगी है आप लोगों में।
काम ही कुछ नहीं किए हैं, आपको बैठाया गया था काम करने के लिए, काम ही कुछ नहीं किए।
काम नहीं किए और इस क्षेत्र को हमेशा मतलब कि एकदम बैक में रखे,
हम लोग तो हमेशा उनको आगे रखे हैं। पिछले 3 टर्म का चुनाव आप देख लीजिए, हमेशा एनडीए को तो खैर हम लोग माथा पर बैठा कर घूमे हैं।
एनडीए को हमेशा एकदम सराखों पे।
बिल्कुल, विधानसभा चुनाव का बात आ जाए, लोकसभा चुनाव का बात आ जाए
अच्छा, तो इस बार तो समीकरण फिर वही है, चंदेश्वर चंद्रवंशी जी को मिला एनडीए के साथ है, तो किधर जाएंगे आप लोग?
जी। अभी तक तो अंतिम चुनाव, अंतिम में ये है मतलब चुनाव है, और 15 मई से या 21 मई से यहाँ पर सरगर्मी बढ़ेगी, उसके बाद ही निर्णय ले, क्योंकि अभी आप निर्णय ले लीजिएगा तो पार्टी टिकट बदल देगी।
चरण में चुनाव है। हाँ। बढ़ेगी। अच्छा, मतलब कभी कहना जल्दीबाजी होगा, आप ये बोल रहे हैं।
बिल्कुल, जल्दीबाजी जो है ही।
अच्छा ठीक है, उधर भी बहुत सारे लोग हैं जो कि मतलब कि खड़े होकर के चर्चा कर रहे हैं, उनसे भी वार्तालाप किया जाए। हाँ भैया, क्या समाचार है?
ठीक समाचार है भैया।
ठीक है, क्या माहौल है, कैसा सांसद होना चाहिए इस गांव का, इस क्षेत्र का?
हाँ, चंद्रवंशी जी जैसा नहीं होना चाहिए,
चंद्रवंशी जी को छोड़ के कोई आ जाए तो कैसा सांसद होना चाहिए इस गांव का, इस क्षेत्र का?
कोई आ जाए। चंद्रवंशी जी जैसा नहीं होना चाहिए,
चंद्रवंशी जी को छोड़ के कोई आ जाए तो चंद्रवंशी जी से इतना नाराजगी का है भाई?
कोई आ जाए। कौन चीज फिर अलर बलर बोले ओकर बारे में।
अच्छा, आप ही लोग ना यहाँ पे उनसे सवाल किए थे,
हाँ, सवाल किए थे तो 5 साल के बाद भुलाल यहाँ मिल गए थे,
आए थे नहीं आप लोग से मिलने के लिए, नहीं आए तो भुलायल भटकायल आए।
भुलाल भटकालू आ गए थे।
अच्छा, तो फिर इस बार एनडीए उन्हीं को टिकट दिया और आप लोग बोल रहे हैं कि एनडीए को हम लोग सराखों पे रखते हैं, तो इस बार कैसे होगा काम?
उनको वोट मिलवे नहीं करेगा चंद्रवंशी जी को, वैसी अबरी हवा में जाएंगे।
टिकटवा तो मिल रहे है ना।
टिकटवा मिल के माला पहन लेथिन जूता के अबरी।
अच्छा, तो इस बार समीकरण क्या बना है अभी, मतलब कि तत्काल समीकरण की बात करें तो
तत्काल अब कैंडिडेट बदले तब जीतेगा।
जहानाबाद का कैंडिडेट बदलेगा तब वही एनडीए का पारा होगा, नहीं तो ऐसा नहीं।
हाँ, नहीं तो एनडीए अबरी आएगा।
तो किसको देखना चाहते हैं आप लोग? अगर मान लिया कि चंदेश्वर चंद्रवंशी जी का टिकट नीतीश जी बदल देते हैं आप लोग के बातों को सुन करके, तो अगला एमपी कैंडिडेट एनडीए से कौन हो?
देखो, नहीं नहीं, हम कायल बोलियो,
हाँ बोलो नहीं। अच्छा, आप किसको देखना चाहते हैं?
हम लोग ऊपर में मोदी जी के देखते हैं, अब बीच में तो नीतीश जी हेलाव निकाल तो ही बाहर हो गया, इसको तो देखने नहीं है।
अच्छा, नीतीश कुमार जी से आपको कोई मतलब नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है, मोदी जी को देखना चाहते हैं।
मोदी जी को देखना चाहते हैं,
और मोदी जी नीतीश जी एक हैं तो मजबूरी है देखना।
तो कतनू देखेंगे तो उसी हाफ हाफ कर देंगे।
अभी पूरा साफ नहीं होगा, हाफ हाफ रहेगा ना।
हाँ, चंद्रवंशी जी को हर हालत में हराना है, दूसरा चेहरा को जिताना है।
दूसरा चेहरा ABCDEFG कोई आ जाए,
कोई आ जाए उसको जिता देना है।
और अगर यही कैंडिडेट रह गए तब क्या करेंगे आप लोग?
तब क्या करेंगे? तब फिर चंद्रवंशी जी हारेंगे,
फिर एनडीए को आप लोग सपोर्ट नहीं कीजिएगा?
नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे। क्या दादा का माहौल है?
दादा कुछ आवो हो जाए।
हैं अभी <laughs> नहीं नहीं तू ही बोल तो। अच्छी एमपी साहब जो है अभी मौजूदा आप लोगों के हैं, कुछ नहीं बोलबू का है?
ऐसे
<laughs> क्या बोल रहा है?
अबरी दोबारा आवेंगे चंद्रवंशी जी तो मोच कबार के भी हाथ में दे देंगे।
अरे वो हमको नहीं लगता है कि मतलब कि दोबारा वो नहीं आएंगे, क्योंकि चुनाव है तो अबे करेंगे।
अब नहीं आवेंगे दोबारा, दोबारा आवेंगे तो खूब बढ़िया जूता का माला पहनावल जाएगा।
डोज ज्यादा का दे देवल जाइए, बोल रहे लोग कि नहीं अथिन,
ना आधे डोज दिलियो, पूरा डोज में तू भागती न रिया के।
अबरी में अथिन तो पूरा मिलती, ये कह रहा है।
हाँ, अबरी में पूरा डोज मिलेगा।
अच्छा, क्या सोच रहे हैं भैया, युवाओं के लिए क्या होना चाहिए 24 के चुनाव में? अरे सुनिए, काहे
लालू जी के आदमी है तो कुछ बोलते, लालू जी के आदमी है।
नहीं नहीं नहीं, सुनिए ना आप।
वैसा कोई बात नहीं है।
अच्छा ठीक है, वैसा कोई बात नहीं, आप लोग युवा हैं, युवा लोगों को क्या, इधर आइए ना, इधर इधर आवा बढ़िया से। हाँ, युवाओं को क्या चाहिए एमपी साहब से?
वो हमरे तरह यहाँ।
<laughs> देखिए, हम लोग को तो जो बेहतर रहेगा वो ना हम लोग करेंगे।
कौन है बेहतर?
जो वो अभी बोले ना सारे लोग यहाँ, चाचा बोले, भैया बोले, सब बोले ना, वही हम लोग भी करेंगे,
अच्छा, चाचा भैया जिधर बढ़ेंगे पीछे से आप लोग भी बढ़िएगा।
हम लोग भी बढ़ेंगे।
फिर भी कुछ तो चाहत होगा ना कि राजनेताओं से क्या आप लोग को चाहिए क्या?
देखिए, हम लोग राजनीति में ज़्यादा इधर उधर नहीं, हम लोग जो है।
अरे राजनीति नहीं, आम जनता है, तो आम जनता का आवश्यकता होता है ना भाई, सामाजिक जब आवश्यकता होती है।
हाँ, अरे सकता होता है तो जो बोले ना कि जो जहाँ हवा बहेगा, जैसे हम भी जाएंगे।
अच्छा, जाने का हवा बहेगा ऑनर।
हाँ, हम लोग भी जाएंगे।
चंदेश्वर जी से क्या नाराजगी है?
बहुत नाराज़गी है यहाँ पे, तो हम भी जना।
कुछ दिन थे, हाँ हाँ, हुआ था कैसे वो वाकया के बारे में बताइए थोड़ा।
हाँ, पर हुआ था भैया, ये नहीं किए वो 5 साल के बाद फर्स्ट दोबारा बार आए तो एक बार क्या बोलूँ, कुछ करबे नहीं किए तो सब तो अथी नॉर्मल रहेंगे ना, वो तो कुछ बोलबे नहीं किए,
अच्छा, मतलब कि गलती में थे इसलिए चुपचाप सुन करके निकल गए, बोलते तो फिर और बढ़ जाता है।
कुछ नहीं, कुछ बोलबे नहीं किए। तो आम जनता का माहौल है तो कुछ भी हो सकता था।
आम जनता के क्या बोलते हैं कि अदालत में कुछ भी हो सकता है, हैं? हाँ दादा, का नाम होला है?
हमारा नवल किशोर सिंह नाम है
नवल किशोर सिंह आपका नाम हुआ।
जी।
अच्छा एक बात बताइए, चुनाव है, बुजुर्ग दिख रहे हैं, जहानाबाद को बहुत करीब से देखे हैं, क्या माहौल है इस बार?
माहौल तो उनका नहीं है।
किनखार
चंद्रवंशी जी को एकदम एकदम ख़त्म से ख़त्म वो आदमी है, एकदम ख़त्म हुए।
एकदम खत्म आदमी है।
एक दिन भी दौरा नहीं किया। क्यों?
हो सके काम उम कर रहे हो तो उधर।
काम करते हैं, कितना दिन काम करते थे, 5 बरस में कोई महीना में नहीं मिला। 5 बरस में उनको एको दिन नहीं मौका मिला।
अच्छा, आप लोग चाहते थे क्या उनसे?
अरे हम लोग चाहते थे कि गली नली हमरा देखिए न, दिखा दें, इतना इतना गहीर है, चलिए न देखिए।
अभी भी?
अभी भी चलिए जी, दिखाते हैं।
हाँ चलेंगे, जरूर चलेंगे, पहले बतिया कर लो नहीं।
हम अपना घर तर दिखाते हैं, इतना है ये जैसे ये जय तक के ये जगदीश शर्मा जी को दिया हुआ चीज है, वो जैसे देखिए न नली है एक आगो बनल का जो।
अच्छा, तो इस बार काम माहौल बनैलू है, फिर टिकटवा उनके मिललो है
नहीं तो वो तो सारे गांव एक हो जाएगा,
सारे गांव, मतलब जिधर चाहेगा उधर वोट पड़ जाएगा,
वोट हो जाएगा। हाँ,
कितनों गोड़ हाथ पड़ते रहे।
कतना चंद्रवंशी गोढ़ा 3 साल अबरी उसको ना।
तो कुछ तो दिमाग में होती ना दादा, अबरी सुरेंद्र यादव जी हखुन, फिर और भी 2-3 गो कैंडिडेट आ रहा है।
ये थीन ओकरा में हम लोग बैठ कर के निर्णय ले लेंगे कि सुरेंद्र।
अच्छा, मतलब कि गांव में ऐसा एकता है कि एक निर्णय पे वोट पड़ेगा, अभी कुछ कहना जल्दीबाजी है।
हाँ, जल्दी।
अभी अभी गांव चाह लेगा, हम नहीं बोलते हैं, हम बोलेंगे उल्टा।
हाँ? <laughs> बोलू ना दादा,
जेकर लाठी ओकर भैंस।
तो केकर लाठी है?
लालू जी के लाठी हो, लालू जी के भैंस हो। बिहार में तो सबसे बड़ा वो है ना हो, तो ओकर लाठी ओकर भैंस।
तो तुहानी सेवन करने जब
हमनी जेकर लठिया मजबूत रहती कि बैंक लठियो चलवे में आड़ती नहीं जी, ये तो भाग जीती अपने पतल घीची में।
अच्छा, कौन है पतल घीच?
पतल घीच है चंद्रवंशी जी, आप कौन है?
चंद्रवंशी तो जदयू में है ही है ना स्टार्टिंग से।
जाइए उधर नेताजी से।
हाँ हाँ ठीक है। यहाँ पे मतलब कि बहुत सारे जो लोग हैं वो बोल रहे हैं कि चंद्रवंशी जी से हम लोगों को नाराज़गी है, इसलिए नाराज़गी है क्योंकि वो 5 साल चुनाव जीते तो कभी भी हम लोगों के बीच में सुख दुख को साझा करने के लिए नहीं आए, और विकास की बात तो छोड़ ही दी जाए। बाकी जहानाबाद में अंतिम चरण में चुनाव है, अभी काफ़ी दिन है, लोग समीकरण बनाएंगे कि किनको जिताना है, किनको हराना है, किनको पार्लियामेंट तक भेजना है। बाकी आप लोग <clears throat> क्या बोलते हैं कि इस संसदीय क्षेत्र के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। दूसरे एपिसोड में दूसरे गांव में दूसरे व्यक्तियों से वार्तालाप करेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda Dastak. धन्यवाद।